दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में इस वीडियो में प्रस्तुत है वित्त आयोग, योजना आयोग, नीति आयोग तथा मानवाधिकार आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं। भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था के अंतर्गत वित्त आयोग, योजना आयोग, नीति आयोग तथा राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है वित्त आयोग से कि सामान्य रूप में भारत में प्रति पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है। ऑप्शन है राज्यों की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, केंद्रीय सरकार की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, केंद्रीय सरकार के वित्तीय संसाधन निर्धारित करने के लिए या फिर केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए। सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों, सामान्य रूप से भारत में प्रति पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 280 में प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर एक वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। इसका मुख्य कार्य संघ और राज्यों के बीच करों के शुद्ध आगमों के वितरण के बारे में और राज्यों के बीच ऐसे आगमों के आवंटन के तरीके के संबंध में राष्ट्रपति को सिफारिश प्रस्तुत करना है। अगला प्रश्न है कि केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे के लिए मुख्य एजेंसी कौन सी है? सर्वोच्च न्यायालय, न्याय मंत्री, वित्त मंत्री या वित्त आयोग? तो याद रखिएगा सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन ए। दोस्तों, केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे के लिए मुख्य एजेंसी सर्वोच्च न्यायालय है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 31 के तहत ये उपर्युक्त मामलों का निपटारा करता है। अगला प्रश्न है, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर है why we Reddy, option C. चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष why we Reddy थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएगा? आपको बताना है। ऑप्शन है भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर, भारत का प्रधानमंत्री या संघीय वित्त मंत्री। तो सही उत्तर भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन ए। दोस्तों, राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है, आप जान लीजिए, जो वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशें होती हैं अनुच्छेद 281 के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों को संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखवाएगा।
अगला प्रश्न है, राज्य वित्त आयोग के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह एक अनौपचारिक संस्था है, यह एक संवैधानिक संस्था है, ये एक प्रशासनिक संस्था है या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर यह एक संवैधानिक संस्था है। क्यों? क्योंकि इसका गठन राज्यपाल द्वारा अनुच्छेद दो सौ तिरालीस झ के तहत किया जाता है, जो कि प्रत्येक पांचवें वर्ष पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन करता है। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस म के तहत राज्य वित्त आयोग नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति का भी पुनर्विलोकन करता है। तो याद रखिएगा, राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। अगला प्रश्न है, संविधान लागू होने के पश्चात अब तक कितने वित्तीय आयोग बनाए जा चुके हैं? तो आप जान लीजिए, संविधान लागू होने के बाद अब तक कुल पंद्रह जो है वित्त आयोग बनाए जा चुके हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन 2017 में डॉक्टर एन के सिंह की अध्यक्षता में किया गया, जिसने 2020-21 की संदर्भ अवधि के लिए अपनी पहली रिपोर्ट 5 दिसंबर 2019 को और 2021 से 26 की संदर्भ अवधि के लिए अपनी दूसरी रिपोर्ट 9 नवंबर 2020 को राष्ट्रपति को सौंपी। तो सही उत्तर ऑप्शन बी 15 हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है और ऑप्शन है सात अन्य सदस्य, पाँच अन्य सदस्य, चार अन्य सदस्य या अन्य इतने सदस्य जितने समय समय पर राष्ट्रपति निर्णीत करे। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी चार अन्य सदस्य। और आप जान लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक के तहत वित्त आयोग या फाइनेंस कमीशन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों से मिलकर बनता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग की स्थापना किसके द्वारा होती है? तो सही उत्तर राष्ट्रपति, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। संविधान के आर्टिकल 280 यानी अनुच्छेद 280 के प्रावधानों के अनुसार प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल में राष्ट्रपति द्वारा एक वित्त आयोग की स्थापना की जाएगी। पाँच सदस्यीय वित्त आयोग के अध्यक्ष तथा चार अन्य सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या संवैधानिक संस्था है? वित्त आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर वित्त आयोग दोस्तों इन विकल्पों में से संवैधानिक संस्था है और अनुच्छेद 280 के तहत इसकी व्यवस्था की गई है। संविधान के अनुच्छेद 280 के अनुसार प्रत्येक पाँच वर्ष की समाप्ति के बाद या जब राष्ट्रपति आवश्यक समझे एक आदेश के द्वारा वित्त आयोग का गठन कर सकेगा। वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति कितने साल में वित्त आयोग का गठन करते हैं? तो सही उत्तर है प्रत्येक पाँच वर्ष। दोस्तों आप जान लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद 280 में प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर एक वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है।
अगले प्रश्न पर आते हैं कि संघ और राज्यों के बीच करों के विभाजन संबंधी प्रावधानों को ऑप्शन देखिए, वित्तीय आपातकाल के समय निलंबित किया जा सकता है, राष्ट्रीय आपातकाल के समय निलंबित किया जा सकता है, किसी भी परिस्थिति में निलंबित नहीं किया जा सकता या मात्र राज्यों की विधायिकाओं के बहुमत की सहमति से निलंबित किया जा सकता है। तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, संघ और राज्यों के बीच करों के विभाजन संबंधी प्रावधानों को राष्ट्रीय आपात के समय निलंबित किया जा सकता है। आप जान लीजिए कि संघ और राज्यों के बीच जो करों का विभाजन संबंधी अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ उन्यासी तक प्रावधान जो हैं वो राष्ट्रीय आपात की स्थिति में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौवन एक के तहत राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निलंबित या उस आदेश में विनिर्दिष्ट उपांतरणों के अधीन प्रभावी किया जा सकता है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ चार कथन दिए गए हैं। वित्त आयोग के कार्य हैं आपको बताना है। इसमें से कूट के आधार पर कौन सा विकल्प आपके सही है। भारत की संचित निधि से धन निकालने की अनुमति देना, तो ये सही नहीं है। प्राप्त करों के भागों को राज्यों के बीच बांटना, ये सही है। सहायता अनुदान के लिए राज्यों के आवेदनों पर विचार करना बिल्कुल सही है वित्त आयोग के कार्यों में। और संघ सरकार तथा राज्य सरकारें बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही हैं या नहीं, इसकी देखरेख करना तथा उस पर रिपोर्ट देना, ये सही नहीं है। तो सही उत्तर दो और तीन, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी तीन के अनुसार वित्त आयोग के कार्यों में केंद्र और राज्यों में राजस्व के वितरण और राज्यों के बीच उनके आवंटन के लिए मापदंडों या सिद्धांतों की अनुशंसा करना, संघ द्वारा राज्यों को दिए जाने वाले सहायता अनुदानों के संबंध में सिद्धांत निश्चित करना और राज्यों के वित्त आयोगों द्वारा दी गई सिफारिशों के आधार पर स्थानीय निकायों के विकास के लिए राज्य की निधि में वृद्धि के लिए आवश्यक उपाय सुझाना और कोई अन्य विषय जिसके बारे में राष्ट्रपति आयोग से सिफारिश करेगा, तो ये जो है वित्त आयोग के कार्य हैं। दोस्तों, आप जान लीजिए भारत की संचित निधि से धन निकालने की अनुमति देना ये वित्त आयोग का नहीं बल्कि संसद का कार्य है। और संघ सरकार तथा राज्य सरकारें बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही हैं या नहीं, इसकी देखरेख करना वित्त मंत्रालय का कार्य है। अगले प्रश्न पर आते हैं। ये योजना आयोग और नीति आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला प्रश्न है, योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री ने किया है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि योजना आयोग का अंत जो है ये किस प्रधानमंत्री ने किया है। ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी या आई के गुजराल। तो सही उत्तर ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। दोस्तों, नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किले की प्राचीर से स्पष्ट उद्घोषित किया था कि योजना आयोग के स्थान पर एक नया संस्थान अस्तित्व में आएगा। उसी के अनुसार योजना आयोग को समाप्त करके उसके स्थान पर डेट याद कर लीजिएगा, 1 जनवरी 2015। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग यानी NITI national institution for transforming India स्थापित किया गया है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, योजना आयोग को प्रतिस्थापित करते हुए निम्नांकित में से किस दिन नीति आयोग अस्तित्व में आया, आपको बताना है। 15 अगस्त 2014, 6 दिसंबर 2014, 1 जनवरी 2015 या 26 जनवरी 2015। तो सही उत्तर 1 जनवरी 2015, ऑप्शन सी। दोस्तों ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। योजना आयोग के स्थान पर एक नया नीति आयोग जो है 1 जनवरी 2015 से अस्तित्व में आया है। अगला प्रश्न है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो योजना आयोग एक संविधानेतर संस्था है, इसकी, इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है और इसका गठन केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प द्वारा 15 मार्च 1950 को किया गया है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, योजना आयोग की स्थापना की गई कैसे? तो आप जान लीजिए, योजना आयोग की स्थापना दोस्तों ये संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा एक विशेष प्रस्ताव पारित करके किया गया था और इस प्र-, इस आधार पर नीति आयोग की भी स्थापना इसी आधार पर संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा एक विशेष प्रस्ताव पारित करके की गई है। न तो योजना आयोग संवैधानिक संस्था है और न ही नीति आयोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक संविधानेतर संस्था है। संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग या नीति आयोग? तो सही उत्तर नीति आयोग दोस्तों संविधानेतर संस्था है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। और आप जान लीजिए कि 1 जनवरी 2015 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प के द्वारा नीति आयोग की स्थापना की गई, जबकि संघ लोक सेवा आयोग का विवरण अनुच्छेद 315, वित्त आयोग अनुच्छेद 280 और निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 में वर्णित है और ये संवैधानिक संस्थाएँ हैं। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग और योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव किसने दिया था? D D Basu, Bhalchandra Goswami, M V Mathur या आशुतोष पांडे। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? M V Mathur, option C आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यम वी माथुर ने वित्त आयोग और योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव रखा था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक निकाय नहीं है? संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग या योजना आयोग? तो सही उत्तर योजना आयोग संवैधानिक निकाय नहीं है। और आप जानते हैं दोस्तों कि योजना आयोग की व्यवस्था संविधान में नहीं दी गई है। इसकी स्थापना 1950 में एक कार्यपालिका आदेश के द्वारा की गई थी।
अगला प्रश्न है, भारत के योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर पंडित जवाहरलाल नेहरू। कैसे? तो योजना आयोग के अध्यक्ष जो हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके प्रथम अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता था? तो सही उत्तर योजना आयोग का अध्यक्ष जो है ये प्रधानमंत्री होता था और योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। इसी तरह नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री होते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन नीति आयोग से संबंधित है? नरेंद्र मोदी, कौशिक बसु, अमर्त्य सेन या पी चिदम्बरम। तो सही उत्तर नरेंद्र मोदी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नरेंद्र मोदी नीति आयोग से संबंधित है, इन्हीं के कार्यकाल में इस संस्थान का गठन किया गया। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पर स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है, योजना आयोग का उपाध्यक्ष किसके समकक्ष होता है? उपराष्ट्रपति, राज्य मंत्री, कैबिनेट मंत्री या सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के? तो सही उत्तर कैबिनेट मंत्री, ऑप्शन सी। दोस्तों, योजना आयोग के उपाध्यक्ष का दर्जा भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान होता था और योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा थे। अगला प्रश्न है, भारत में इनमें से कौन योजना आयोग का उपाध्यक्ष नहीं रहा है? आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। डॉक्टर मनमोहन सिंह, प्रणब मुखर्जी, पी चिदम्बरम या मोंटेक सिंह अहलूवालिया। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा पी चिदम्बरम। ये योजना आयोग के उपाध्यक्ष नहीं रहे हैं, जबकि डॉक्टर मनमोहन सिंह, प्रणब मुखर्जी और मोंटेक सिंह अहलूवालिया ये योजना आयोग के उपाध्यक्ष रहे हैं। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत में एनडीसी यानी राष्ट्रीय विकास परिषद कब गठित की गई थी? आपको बताना है। तो सही उत्तर एनडीसी की स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को की गई है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध किससे है? आपको बताना है। तो सही उत्तर आप जान लीजिए, पंचवर्षीय योजनाओं में राज्यों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था और पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन जो है ये एनडीसी के मुख्य कार्यों में शामिल है, आप जान लीजिए। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? तो सही उत्तर राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसके सदस्य होते हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। भारत के प्रधानमंत्री एनडीसी यानी राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता करते हैं। अगला प्रश्न है, योजना आयोग का प्रस्ताव किसने और कब प्रस्तुत किया था? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका प्रस्ताव जॉन मथाई ने मंत्रिमंडल की एक बैठक में वर्ष 1950 में किया था, जिसको 15 मार्च 1950 को स्वीकार कर लिया गया। तो सही उत्तर जॉन मथाई 1950, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, नीति आयोग के विषय में कौन सा एक सही नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है। इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया है, आप जानते हैं सही है। इसमें एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, सही नहीं है। इसका गठन जनवरी 2015 में किया गया था, सही है। यह सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है। तो ऑप्शन बी जो है सही उत्तर हो जाएगा, जो कि सही नहीं है, क्योंकि आप जान लीजिए दोस्तों कि नीति आयोग के विषय में नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, जो कि जो प्रधानमंत्री के कार्यकाल के साथ साथ बदलता रहता है, इसमें कोई पूर्णकालिक अध्यक्ष नहीं होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस निकाय या किन निकायों का संविधान में उल्लेख नहीं है? राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग और क्षेत्रीय परिषदें। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप जान लीजिए कि यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर आप देखिए एक दो तीन, राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग और क्षेत्रीय परिषदें, यानी तीनों का जो है संविधान में उल्लेख नहीं है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए कि राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग और क्षेत्रीय परिषदों का उल्लेख जो है संविधान में नहीं किया गया है। अगला प्रश्न है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन और कारण से संबंधित है, इनके आधार पर आपको सही उत्तर का चयन करना है। कथन है कि योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल परिभाषित किया गया है, केवल संघ के लिए नहीं बल्कि राज्यों के लिए भी। और कारण है कि यह राष्ट्रीय संसाधनों के संतुलित उपयोग के लिए पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण करता है। तो यहाँ पर देखिए ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। योजना आयोग राष्ट्रीय संसाधनों के संतुलित उपयोग के लिए पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण करता था और दिए गए विवेकाधीन संविधान इतर अधिकारों और संदर्भ संदर्भ के अधीन विषयों की व्यापक प्रवृत्ति के कारण न केवल संघ बल्कि राज्यों के लिए भी आलोचकों द्वारा इसको इकोनॉमिक कैबिनेट कहा जाता है। कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय विकास परिषद। तो इसके आधार पर आपको दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन करना है। राष्ट्रीय विकास परिषद राष्ट्रीय आयोजना की उन्नति पर चर्चा करती है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय योजना के उद्देश्यों की प्राप्ति के उपाय सुझाती है, सही है। राष्ट्रीय योजना निर्माण के लिए दिशा निर्देश प्रदान करती है, सही है। योजना में धन आवंटन सुझाती है, ये आपका सही नहीं है। तो एक, दो और तीन आपके सही हो जाएंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद की रचना करते हैं? प्रधानमंत्री, अध्यक्ष वित्त आयोग, संघीय मंत्रिमंडल के मंत्रीगण या और राज्यों के मुख्यमंत्री, इनमें से कौन सा आपका सही है? तो आप देख लीजिए, प्रधानमंत्री, संघीय मंत्रिमंडल के मंत्रीगण और राज्यों के मुख्यमंत्री, यानी एक, तीन और चार। दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन अगस्त उन्नीस सौ बावन में किया गया था। राष्ट्रीय विकास परिषद की रचना में जिन सदस्यों का प्रावधान है उसमें प्रधानमंत्री, इसके अध्यक्ष होते हैं। संघीय मंत्रिमंडल के सभी मंत्रीगण और राज्यों के मुख्यमंत्री, सभी केंद्र शासित राज्यों के मुख्यमंत्री और प्रशासक और योजना आयोग के सदस्य इसमें शामिल होते हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अब आइए दोस्तों, राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं और इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं इनको देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था, आपको बताना है। तो सही उत्तर उन्नीस सौ तिरानवे में ऑप्शन डी। भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ और इसका उद्देश्य मानव अधिकारों का बेहतर संरक्षण, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन और राज्यों में मानवाधिकार आयोगों का गठन करना था। अगला प्रश्न है, मानवाधिकार राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो उत्तर है तीन वर्ष। दोस्तों, मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम में संशोधन करके मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष से घटाकर तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो कर दिया गया है। तो वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहले है होता है। अगला प्रश्न है, राज्य मानवाधिकार आयोग में सदस्य के रूप में उच्च न्यायालय का कोई आसीन न्यायाधीश या कोई आसीन जिला न्यायाधीश किसके परामर्श के पश्चात नियुक्त किया जा सकता है? तो सही उत्तर संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श के बाद। दोस्तों, राज्य मानवाधिकार आयोग में सदस्य के रूप में उच्च न्यायालय का कोई आसीन न्यायाधीश या कोई आसीन जिला न्यायाधीश संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति से परामर्श करने के बाद ही नियुक्त किया जाएगा अथवा नहीं। अगला प्रश्न है, राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा राज्यपाल, ऑप्शन बी। दोस्तों, आप जान लीजिए कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और राज्यपाल द्वारा ये नियुक्तियाँ एक समिति की सिफारिशों के आधार पर की जाती हैं, जिसमें मुख्यमंत्री अध्यक्ष और सदस्यों के रूप में विधानसभा अध्यक्ष, राज्य गृह मंत्री और विधानसभा में विपक्ष के नेता शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य मानवाधिकार आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? तो सही उत्तर, राज्य मानवाधिकार आयोग अपना वार्षिक रिपोर्ट राज्य सरकार के समक्ष प्रस्तुत करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे के मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अनुसार राज्य मानवाधिकार आयोग राज्य सरकार को वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है और राज्य सरकार इस प्रतिवेदन को विधानमंडल सदन के समक्ष रखवाता है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। ऑप्शन है मानवाधिकार आयोग, राज्य का वित्त आयोग, लोकसभा का सचिवालय या केंद्र का वित्त आयोग। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? मानवाधिकार आयोग दोस्तों ये संवैधानिक संस्था नहीं है, क्योंकि मानवाधिकार आयोग संविधानेतर निकाय है। इसका गठन मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा किया गया था। अगले प्रश्न पर आते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 10 दिसंबर मनाया जाता है किस रूप में? तो आप जानते हैं 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस या ह्यूमन राइट्स डे के रूप में मनाया जाता है और इसी दिन 1948 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न है, मानवाधिकारों की अवधारणा का प्रमुख बल किस पर है? संपत्ति के अधिकार पर, समानता के अधिकार पर, धर्म के अधिकार पर या मानव होने के नाते मानव गरिमा पर? तो सही उत्तर है मानव होने के नाते मानव गरिमा पर मानवाधिकारों की अवधारणा का मुख्य बल है। अगला प्रश्न है, राज्य आयोग के अध्यक्ष के पद पर हुई रिक्ति की दशा में किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए प्राधिकृत करने की शक्ति किसे है, आपको बताना है। तो सही उत्तर राज्यपाल को। दोस्तों आप जान लीजिए कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा 25 के अनुसार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की मृत्यु, पदत्याग या अन्य कारण से उसके पद में हुई रिक्ति की दशा में राज्यपाल अधिसूचना द्वारा सदस्यों में से किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में तब तक कार्य करने के लिए प्राधिकृत कर सकेगा जब तक ऐसी रिक्ति को भरने के लिए अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हो जाती है। अगला प्रश्न है, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम में सशस्त्र बल की परिभाषा में कौन सा शामिल नहीं है? नौसेना, राज्य के सशस्त्र बल, थल सेना और वायुसेना। तो सही उत्तर है राज्य के सशस्त्र बल मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम में सशस्त्र बल की परिभाषा में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति समिति में से कौन सदस्य नहीं होता है? लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति, लोकसभा में विपक्ष का नेता और राज्यसभा में विपक्ष का नेता। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा राज्यसभा का सभापति। दोस्तों याद रख लीजिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए एक समिति होती है जिसके सदस्यों में प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता, राज्यसभा में विपक्ष के नेता, लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के उपसभापति होते हैं। इसमें दोस्तों राज्यसभा के सभापति शामिल नहीं होते हैं, यानी उपराष्ट्रपति शामिल नहीं होते हैं। और इस समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय मानवाधिकार के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य मानवाधिकार आयोग का कार्य नहीं है? ऑप्शन देखिए कि मानव अधिकार के उल्लंघन की स्वेच्छा से जांच, ये तो है, किसी को जे, किसी जेल को देखना ये भी है, मानवाधिकारों की सुरक्षा का पुनर्विलोकन ये भी कार्यों में शामिल है, मानव अधिकारों का उल्लंघन करने वालों को सजा देना ये जो है मानवाधिकार का कार्य नहीं है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। मानवाधिकारों का उल्लंघन करने वालों को सजा देना राज्य मानवाधिकार का आयोग का कार्य नहीं, अन्य विकल्प आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, सशस्त्र बलों के सदस्यों द्वारा मानवाधिकारों के अतिक्रमण की शिकायतों के बारे में आयोग स्वप्रेरणा से या किसी अर्जी की प्राप्ति पर ऑप्शन है स्वयं जांच करेगा, जांच करने के लिए संबंधित पुलिस अधिकारियों को निर्देशित कर सकेगा, केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, आयोग जो है सशस्त्र बल के सदस्यों द्वारा मानव अधिकारों के अतिक्रमण की शिकायतों के बारे में कार्रवाई करते समय आयोग स्वप्रेरणा से या किसी अर्जी की प्राप्ति पर केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा और रिपोर्ट के बाद आयोग यथास्थिति शिकायत के बारे में कोई कार्रवाई नहीं करेगा या उस पर सरकार को अपनी सिफारिशें कर सकेगा। अगला प्रश्न है, मूल अधिकारों के अतिरिक्त भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा के सिद्धांतों और प्रावधानों को प्रतिबिंबित करता है? ऑप्शन है उद्देशिका, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्य। इसमें से कौन से दोस्तों ये मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा के सिद्धांतों को प्रतिबिंबित करते हैं? तो सही उत्तर ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, ये सभी। तो दोस्तों आप जान लीजिए मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा में कुल तीस अनुच्छेदों का वर्णन है और इसमें भारतीय संविधान की उद्देशिका, मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्य मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 1948 के सिद्धांतों और प्रावधानों को प्रतिबिंबित करते हैं। अगला प्रश्न है, universal declaration of human rights में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो सही उत्तर है कुल तीस अनुच्छेद हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त राष्ट्र द्वारा सूचीबद्ध मानवाधिकारों में से नहीं है? आपको बताना है। स्वतंत्रता और समानता, जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, निजता का अधिकार। तो निजता का आधार अधिकार दोस्तों संयुक्त राष्ट्र द्वारा सूचीबद्ध मानवाधिकारों में शामिल नहीं है। दोस्तों मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा का प्रारूप संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 10 दिसंबर 1948 को स्वीकार किया था और किसी व्यक्ति की एकांतता, परिवार, घर या पत्र व्यवहार के प्रति कोई मनमाना हस्तक्षेप न किया जाएगा, न किसी सम्मान और ख्याति पर कोई आक्षेप हो सकेगा। तो इस तरह से अनुच्छेद 26 के तहत प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा का अधिकार है। सभी मनुष्यों को गौरव और अधिकारों के मामले में जन्मजात स्वतंत्रता और समानता प्राप्त है, लेकिन आप जान लीजिए कि ऐसे कोई हस्तक्षेप किसी व्यक्ति के जीवन में किया जा रहा है तो प्रत्येक को कानूनी रक्षा का अधिकार प्राप्त है, जबकि विधि सम्मत हस्तक्षेप किया जा सकता है। तो यहाँ पर निजता का अधिकार जो है इसमें शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन मानवाधिकार की किस पीढ़ी या किस जनरेशन के अंतर्गत आता है? तो सही उत्तर दूसरी पीढ़ी यानी सेकेंड जनरेशन। दोस्तों याद रखिएगा, सभी प्रकार के सामाजिक विभेद, चाहे वो आर्थिक हो, सामाजिक हो या सांस्कृतिक हो, इनका उन्मूलन मानवाधिकार की दूसरी पीढ़ी के अंतर्गत आता है, जबकि पहली पीढ़ी में नागरिक और राजनीतिक स्वतंत्रता का अधिकार और तीसरी पीढ़ी में एकजुटता का अधिकार और समूह में शामिल होने के अधिकार शामिल हैं। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रपति द्वारा मानवाधिकार संरक्षण अध्यादेश जारी किया गया था। तो सही उत्तर है अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। दोस्तों आप जान लीजिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि संसद के सत्र में न होने की स्थिति में वो अध्यादेश जारी कर सकते हैं। 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसी अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति ने मानवाधिकार संरक्षण अध्यादेश जारी किया था। अगला प्रश्न है, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की किस धारा में लोक सेवक की परिभाषा दी गई है? तो याद रखिएगा धारा टू वन यम में। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप जान लीजिए मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा दो परिभाषाओं से संबंधित है और टू वन यम में लोक सेवक यानी जो पब्लिक सर्वेंट है उसको परिभाषित किया गया है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है और इसमें आपको बताना है कि कथन और कारण के आधार पर कौन सा उत्तर आपका सही होगा। कथन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वह व्यक्ति होता है जो भारत का मुख्य न्यायाधीश रह चुका हो। और आप देखिए कारण है कि उक्त आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पाँच वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु पर्यंत जो भी पहले हो वो धारित करता है। तो दोनों ही कथन आपके गलत हो जाएंगे। पहले कथन में ये कहा गया है कि मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वही व्यक्ति हो सकता है जो कि भारत का मुख्य न्यायाधीश रह चुका हो, ये भी गलत है। और दूसरा ये कि उक्त आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पाँच वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु पर जो भी पहले हो धारित करता है, दोनों ही आपके गलत हैं। मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम में संशोधन किया गया है। इसके अनुसार राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश रहा हो। आयोग ने अध्यक्ष का कार्यकाल भी पाँच वर्ष से घटाकर तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो कर दिया हो। तो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विकल्प डी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, आयोग, राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य और मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग द्वारा नियुक्त या प्राधिकृत प्रत्येक अधिकारी समझा जाता है क्या? तो यहाँ पर सही उत्तर है लोक सेवक यानी ऑप्शन बी। दोस्तों, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा उनतालीस के तहत राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग, राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य और मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग द्वारा नियुक्त या प्राधिकृत प्रत्येक अधिकारी भारतीय दंड संहिता की धारा 21 के अर्थ में लोक सेवक समझा जाता है। अगला प्रश्न है, मानव अधिकार न्यायालयों में मामलों के संचालन के प्रयोजनार्थ राज्य सरकार एक अधिवक्ता को विशिष्ट लोक अभियोजक के रूप में विनिर्दिष्ट कर सकती है जो कम से कम कितने वर्षों तक प्रैक्टिस में रहा हो? तो सही उत्तर सात वर्ष। याद रखिएगा, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा इकतीस के अनुसार राज्य सरकार प्रत्येक मानव अधिकार न्यायालय के लिए अधिसूचना द्वारा एक लोक अभियोजक विनिर्दिष्ट कर सकेगी या किसी ऐसे अधिवक्ता को जिसने कम से कम सात वर्ष तक अधिवक्ता के रूप में विधि व्यवसाय किया हो, उस न्यायालय के मामलों के संचालन के प्रयोजन के लिए विशेष लोक अभियोजक के रूप में नियुक्त कर सकेगी। अगला प्रश्न और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की एक अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार संधि कौन सी है जिसका उद्देश्य है दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करना? ऑप्शन है वैश्विक अधिकार, विकलांग व्यक्तियों के अधिकारों पर संधि पत्र, एमनेस्टी इंटरनेशनल या राष्ट्रीय मानव अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र पुस्तिका। तो सही उत्तर विकलांग व्यक्तियों के अधिकारों पर संधि पत्र। दोस्तों, विकलांग व्यक्ति अधिकार संधि पत्र अभिसमय मई 2008 में प्रभाव में आया और ये संयुक्त राष्ट्र की एक अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार संधि है जिसका उद्देश्य दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करना है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें हमने संविधान और राज्य व्यवस्था के अंतर्गत भारत के प्रमुख जो संवैधानिक या संविधानेतर आयोग हैं जैसे वित्त आयोग, योजना आयोग और नीति आयोग तथा राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोगों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया है। ये प्रश्न आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे आर ओ आर ओ परीक्षा, यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और अन्य राज्य लोक सेवा आयोग जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एमपीपीसीएस तथा छत्तीसगढ़ द्वारा आयोजित किए जाने वाले विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।